hello guys, कैसे हो? तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने जो थंबनेल में लिखा है वो बात में बिल्कुल 100% सच्चाई है कि रमज़ान के महीने में आप भूलकर भी दुबई मत आना। इसके पीछे क्या कारण है? क्योंकि अगर आप रमज़ान के महीने में आते हो तो आपको जॉब मिल सकता है कि नहीं, प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ और क्या-क्या दिक्कत होता है पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बता, बताने वाला हूँ वीडियो में। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। और मैं आपको मालूम है कि मैं ज़्यादातर कंपनी से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ कि दुबई में कौन सी कंपनी अच्छी है, किस कंपनी में आपको जाना चाहिए, किस कंपनी में नहीं जाना चाहिए। बट कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन वाला न्यूज़ आ जाता है तो मैं सोचता हूँ मैं अपने वर्कर भाइयों के साथ शेयर करूँ। और मैं ऑलरेडी खुद दुबई में दोस्तों 12 साल से जॉब कर रहा हूँ, तो यहाँ का रियलिटी के बारे में रूबरू मैं हूँ, इसलिए मैं यहाँ वीडियो रखकर आपको अपडेट देते रहता हूँ। तो मैं क्यों लिखा हूँ ऐसा और क्या कारण है कि रमज़ान के महीने में आपको नहीं आना है, क्योंकि ये आपको मालूम होगा कि गल्फ़ कंट्री की बात कर रहा हूँ दोस्तों, ओमान, कतर, सऊदी, बहरीन, हर जगह ये रूल लागू होता है। बट मैं यूएई की बात कर रहा हूँ, दुबई का बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं दुबई में 12 साल से आपको बताया कि मैं काम कर रहा हूँ, तो मुझे पता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो दुबई में रमज़ान के महीने में इसलिए नहीं आना है दोस्तों। और एक बात दोस्तों और शेयर करना चाहता हूँ कि चलता वीडियो भर में 4 अंक का कोड आएगा, उस कोड के साथ आप कमेंट करोगे तो आपका भाई ज़रूर जवाब देगा, क्योंकि वीडियो आप लोग पूरा देखते नहीं हो और सीधा कमेंट कर देते हो, इसलिए मैं जवाब नहीं देता हूँ, आपका कमेंट का जवाब नहीं देता हूँ। और जो भी कंपनी से बा-, बारे में जो भी जवाब चाहिए दोस्तों, कंपनी से रिलेटेड जो भी सवाल है, कंपनी के बारे में आपको पूछना है कि कंपनी अच्छी है कि ख़राब है, तो दूसरा वाला चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, उसको सब्सक्राइब करके आप उस पर पूछ सकते हो। कोड के साथ आप उस पर भी इसका कोड उस पर डालोगे तो मुझे पता चल जाएगा कि मेरा सब्सक्राइबर वो वाला चैनल पर आया है। तो मैंने ऐसा क्यों बोला दोस्तों कि रमज़ान के महीने में आपको नहीं आना है और आपको जॉब लगेगा कि नहीं लगेगा, तो एक्चुअली क्या होता है दोस्तों कि रमज़ान के महीने में दुबई और जितने भी गल्फ़ कंट्री हैं वहाँ पे ड्यूटी टाइम टेबल कम हो जाता है, मतलब 6 घंटा ड्यूटी होता है। 6 घंटा ड्यूटी होने का कारण काम का प्रोसेस काम का प्रोसीजर है ना दोस्तों, वो स्लो हो जाता है। मतलब मान लिया अगर आपकी कंपनी वीज़ा भी अप्लाई करती है तो जो अरबी जो जितना भी वीज़ा का काम है दोस्तों वो अरबी देखता है, तो वो लोग तो रमज़ान के दिनों में ऐसे भी काम नहीं करते, बहुत कम ड्यूटी करते, 2-3 घंटे ऐसे, कोई ड्यूटी में आया कोई नहीं आया, तो वीज़ा का प्रोसेस बिल्कुल स्लो होता है दोस्तों। वीज़ा जल्दी अप्लाई होने के बावजूद वीज़ा निकलता नहीं है, सबसे पहला ये। दूसरा क्या है कि कंपनी जो दोस्तों, कंपनी बड़े-बड़े जितनी भी कंपनी हो वो रमज़ान के महीने में रिक्वायरमेंट बंद कर देती है। इसलिए क्या, क्योंकि वो लोग को 6 घंटा ड्यूटी करा के 8 घंटे का पैसे देने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ का दुबई लेबर लॉ का रूल है कि कोई भी कंपनी 6 घंटा ड्यूटी कराएगी और जितना बेसिक सैलरी है वो देना पड़ेगा। इसके लिए वो क्या करती है कि रिक्वायरमेंट ही बंद कर देती है, क्योंकि रमज़ान के दिनों में आप किसी पर प्रेशर भी नहीं डाल सकते हो, किसी भी वर्कर को आप ज़बरदस्ती नहीं बोल, बोल सकते हो कि हाँ इतना टारगेट, इतना काम था, इतना काम कम क्यों किया। इसलिए बड़े-बड़े कंपनियां क्या करती है कि रिक्वायरमेंट है ना वो बंद कर देती है, बिल्कुल मतलब कम कर देती है एकदम। इसलिए मैं बोला आपको कि अगर आप रमज़ान के महीने में आओगे तो आपको मुश्किल है।
आपको जॉब नहीं मिलेगी, क्योंकि कंपनी लोग की रिक्वायरमेंट ही नहीं करती है। वो लोग अगर आप आते भी हो तो फिर आपको एक महीना प्रॉपर बैठना पड़ेगा, उसके बाद फिर रमज़ान बाद आपको वीज़ा अप्लाई होगा, इसलिए ये कंपनी अप्लाई करेगी। इसलिए मैं बोला कि रमज़ान के महीने में आपको अभी नहीं आना। हाँ, जिसका ऑलरेडी मतलब जिसका वीज़ा लगा हुआ है, जो छुट्टी में गए हैं, उन लोगों को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उन लोगों को तो अच्छा है क्योंकि छः छः घंटा ड्यूटी करना है और आठ घंटे का पैसा मिलता है, जो भी बेसिक सैलरी वो मिलेगी, ठीक है। और छः घंटा के अलावा जो भी वर्कर काम करता है दोस्तों रमज़ान के दिनों में, तो उसको ओवर टाइम मिलता है। बहुत सारे लोग बहुत मतलब गैर कौम भी रहते हैं, अदर मुस्लिम भाई लोग भी हैं यहाँ पे, तो वो लोग को भी अपना अगर मान लिया आठ घंटा ड्यूटी करते हैं, दस घंटा ड्यूटी करते हैं, तो छः घंटा जो भी बेसिक काट के जो एक्स्ट्रा करेंगे उसका ओवर टाइम मिलता है। तो जो मैं वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही था दोस्तों कि आपको रमज़ान के महीने में इसलिए नहीं आना है क्योंकि आपको यहाँ पर जो भी बड़े बड़े कंपनियाँ हैं वो रिक्वायरमेंट बंद कर देती है। आप रमज़ान के बाद आओ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, और जो भी सवाल है आप कोड के साथ नीचे लिखो, आपका भाई ज़रूर जवाब देगा। जब तक गुड बाय।